Hello friends, welcome to my channel Self Made Tutorial. आज आप लोग पढ़ने वाले हैं राजपूतों की उत्पत्ति कैसे हुई थी। ये टॉपिक रिलेटेड है B.A. part-1 History से, यानी प्राचीन इतिहास, प्राचीन भारतीय इतिहास से ये टॉपिक लिया गया है। तो सबसे पहले मैं ये बता दूं कि राजपूतों की उत्पत्ति पढ़े, लेकिन राजपूत युग कौन सा था, यानी कि हर्ष के शासन काल के बाद और मोहम्मद गजनवी के आगमन के पहले का समय जो है वो राजपूत युग या राजपूत काल कहा जाता है। इस समय को अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे संक्रमण काल भी कहा जाता है, उसके बाद से मिश्रित काल कहा जाता है और इस समय को पूर्व मध्यकालीन काल भी कहा जाता है। और इस समय यानी हर्ष के सातवीं शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक के बीच के समय में राजपूतों की उत्पत्ति हुई थी। अब इसी के बारे में हम आज चर्चा करेंगे। तो जैसे कि मेरे नोट्स में लिखा गया है, मैं उसी के बारे में बताऊंगी थोड़ा डिटेल्स में। एक प्रकार से आपका ये नोट्स भी है और डिटेल्स में भी ये सारी चर्चाएं हैं, और इससे आप चाहेंगे तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बना सकते हैं। जैसे कि प्राचीन भारतीय इतिहास में हर्ष के मृत्यु के पश्चात से बारहवीं शताब्दी तक के काल को राजपूत युग के नाम से जाना जाता है। डॉक्टर स्मिथ के अनुसार सातवीं सदी के मध्य से बारहवीं सदी के अंत तक के काल को राजपूत युग कहा जाता है। लेकिन अब प्रश्न उठता है कि राजपूत कौन थे, लेकिन यह प्रश्न जो है अत्यंत विवादास्पद प्रश्न है। राजपूत शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम सातवीं शताब्दी में ही मिलता है। राजपूत संस्कृत भाषा के राजपुत्र शब्द का अपभ्रंश प्रतीत होता है। इस विषय में कि राजपूत कौन थे, इतिहासकारों के बीच काफी मतभेद है। कुछ इतिहासकार राजपूत शब्द का प्रयोग क्षत्रिय सामंतों की अवैध संतानों के लिए प्रयुक्त मानते हैं तथा कुछ इतिहासकार राजपूतों को शक, कुषाण आदि विदेशी आक्रांताओं की संतान घोषित करते हैं। अब ये तो रही थोड़ी घुल-मुल नीति, कुछ क्लियर नहीं कहा गया है, लेकिन राजपूतों की उत्पत्ति के संबंध में चार विचारधाराएं हैं। चार विचारधाराएं कौन-कौन सी है कि कुछ इतिहास कहते हैं कि राजपूत विदेशी थे, दूसरा विचार है, राजपूतों का प्रादुर्भाव या उत्पत्ति वीर जातियों से हुई है। तीसरा, राजपूतों की उत्पत्ति अग्निकुंड से है। और चौथा, भारतीय उत्पत्ति, यानी कि राजपूत जो थे उनका उदय या उत्पत्ति भारत में हुई है। अब इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे कौन से इतिहासकार किस विचारधारा के समर्थक हैं। सबसे पहला टॉपिक जो है उस पर हम चर्चा करेंगे, जैसे राजपूत विदेशी थे। तो इस टॉपिक में बस मैं यही कहना चाहूंगी कि राजपूत विदेशी थे, ये मत को मानने वाले इतिहासकार कौन थे? ये थे colonel Tod, Smith, Crook, Bhandarkar के नाम इनमें मुख्य हैं। यानी कि जितने भी विदेशी राइटर हैं उन्होंने कहा कि राजपूत विदेशी थे। कर्नल टॉड राजपूतों एवं शक सिथियनों के गुणों की समानता के आधार पर राजपूतों को विदेशी मानते हैं। क्यों मानते हैं? अब मैं क्लियर कर दूं कि ये विदेशी, ये राइटर जो हैं, इन्हें, इन्हें विदेशी क्यों मानते हैं राजपूतों को? इसलिए मानते हैं कि उनके जो क्वालिटी है, जो शक और सिथियन जो विदेशी आक्रमणकारी भारत पर आक्रमण किए थे, डॉक्टर स्मिथ जिन्होंने कहा है कि राजपूतों को उनके स्वभाव में अश्व, अश्व शक्ति, अस्त्र शस्त्रों को चलाने की प्रथा या उनमें जो पारंगत होते हैं, अस्त्र शस्त्र चलाने के कला कौशल में पारंगत होते हैं, या उनकी पूजा या धाय रखने की प्रथा के आधार पर डॉक्टर स्मिथ राज, राजपूतों को विदेशियों का संतान मानते हैं। टॉड और स्मिथ के मतों को स्वीकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि उन्होंने जो तर्क दिया है उसे इतिहासकार ओझा ने गलत ठहराया है। और वे कहते हैं कि राजपूत जो थे अस्त्र शस्त्रों की पूजा और धाय रखने की प्रथा से विदेशियों के आगमन से पह, पहले से ही परिचित थे, अतः यह मत ए, सही नहीं है। तो कैम्बल तथा जैक्सन का मत है कि ये भी इन, ये भी अपना विचार देंगे कि राजपूतों की उत्पत्ति विदेशियों से हुई है। तो उनका मत है कि राजपूत गुर्जर थे। आपको बता दूं कि गुर्जर जाति जो है यूपी यानी दिल्ली साइड के बसिंदे हैं। तो गुर्जरों ने हुनों के साथ भारत में प्रवेश किया तथा भारतीयों के साथ संबंध स्थापित किया, अतः उन्हें राजपूत कहा जाने लगा। इस तरह से उन्हीं गुर्जरों को राजपूत कहा जाने लगा। डॉक्टर भंडारकर तथा क्रुक ने भी इस मत का समर्थन किया है, लेकिन इस तथ्य को स्वीकार नहीं किया जा सकता क्योंकि इस बात का कोई प्रमाण नहीं है कि हुनों के साथ गुर्जरों ने भी भारतीय अभियान किया था।
डॉक्टर भंडारकर ने राजपूतों की विभिन्न शाखाओं को अलग अलग विदेशी प्रमाणित करने की भी चेष्टा की है। इस प्रकार समस्त इतिहासकार जो राजपूतों को विदेशी मानते हैं, ऐसे तर्क और प्रमाण प्रस्तुत करने में असफल रहे हैं, जो अकाट्य हो, यानी कि जिनको गलत न ठहराया जा सके, ऐसा उन्होंने कोई प्रमाण प्रस्तुत किया ही नहीं है। अतः राजपूतों की उत्पत्ति से संबंधित इस सिद्धांत को स्वीकार नहीं किया जा सकता। यानी कि हम निष्कर्ष इस निष्कर्ष पे पहुँचते हैं कि राजपूतों की उत्पत्ति विदेशियों से हुई है, ये सही नहीं है। दूसरा विचारधारा, जब इतिहासकार कहते हैं कि राजपूतों का प्रादुर्भाव वीर जातियों से हुई है, तो अनेक इतिहासकारों का विचार है कि राजपूत न तो पूर्ण रूपेण भारतीय थे और न ही उनकी पूर्णतः विदेशी उत्पत्ति थी। ऐसे इतिहासकारों में डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद प्रमुख हैं। इन इतिहासकारों का विचार है कि विदेशों से आने वाली वीर लड़ाकू जातियाँ धीरे धीरे भारतीय समाज एवं यहाँ के रीति रिवाजों में घुल मिल गए, जिनसे एक नवीन वर्ग का उदय हुआ, जिसे राजपूत कहा गया है। लेकिन निश्चित प्रमाणों के अभाव में इसे भी स्वीकार नहीं किया जा सकता। तीसरी विचारधाराएँ हैं जो इतिहासकारों के द्वारा दी गई है, वो है कि राजपूतों की उत्पत्ति अग्नि कुंड से अग्नि कुंड से हुई है। तो इस मत को स्वीकार करने वाले विद्वान चंद्रबरदाई कृत पृथ्वीराज रासो के आधार को, पृथ्वीराज रासो यानी चंद्रबरदाई इतिहासकार हैं, उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक है पृथ्वीराज रासो, उसी को ये लोग आधार मानते हैं। और पृथ्वीराज रासो के अनुसार जिस समय आबू पर्वत पर, आबू पर्वत राजस्थान में है, आबू पर्वत पर वशिष्ठ, गौतम, अगस्त आदि ऋषि यज्ञ कर रहे थे, तब दैत्यों ने विघ्न डालने विघ्न डालने के उद्देश्य से मांस, रक्त, हड्डी आदि डालकर धार्मिक अनुष्ठान को अपवित्र कर दिया। इस उत्पात को रोकने के लिए मुनि वशिष्ठ ने एक अग्निकुंड तैयार किया। इस प्रकार इस अग्निकुंड से प्रतिहार, चालुक्य, परमार और चहमान की उत्पत्ति हुई, जिनसे चलने वाले राजवंशों को राजपूत कहा गया। चंद्रबरदाई कृत पृथ्वीराज रासो में वर्णित उक्त वर्णन के आधार पर इस मत को स्वीकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि देख लीजिए अब यहाँ अग्निकुंड से इनकी उत्पत्ति हुई है। इस किस बेस पर हम लोग कह रहे हैं? चंद्रबरदाई कृत पृथ्वीराज रासो पुस्तक के बेस पर। लेकिन इसको भी स्वीकार नहीं किया गया, क्योंकि पृथ्वीराज रासो की प्राचीनतम प्रतिलिपि में इस कथा का वर्णन नहीं है। यानी कि पृथ्वीराज रासो की जो प्राचीनतम प्रतिलिपि है उसमें इस कथा का वर्णन नहीं है। कहा जाता है कि संभवतः चौदहवीं शताब्दी के बाद इस ग्रंथ को उसमें, ग्रंथ में ये कहानी जोड़ा गया है। आधुनिक वैज्ञानिक युग में अग्निकुंड से वीरों की उत्पत्ति को मानना संभव नहीं है। यानी कि अब राइटर ये भी कहते हैं, इतिहासकार ये भी कहते हैं कि इस वैज्ञानिक समय में अग्निकुंड से राजपूतों की उत्पत्ति या किसी व्यक्ति की उत्पत्ति कैसे हो सकती है। इन चार राजपूत वंशों को अग्निवंशीय नहीं स्वीकार किया जा सकता, क्योंकि पृथ्वीराज रासो में ही राजपूतों को सूर्यवंशी, चंद्रवंशी और यदुवंशी कहा गया है। यानी कि उसमें इन्हें राजपूत कहा ही नहीं गया है। किसी अन्य साक्ष्यों में इस कथा का वर्णन उपलब्ध नहीं है। और दूसरी बात, इसकी, इस कथा का वर्णन किसी अन्य साहित्यिक स्रोत में भी नहीं मिलता है, इसीलिए ये विचारधारा भी अस्वीकार्य है, यानी इसे स्वीकार नहीं किया जा सकता। चौथी विचारधारा है कि भारतीयों की, राजपूतों की उत्पत्ति भारतीयों से हुई है, यानी राजपूतों की भारतीय उत्पत्ति। अधिकांश विद्वान राजपूतों की उत्पत्ति प्राचीन भारतीय क्षत्रियों से ही मानते हैं। राजपूतों को भारतीय मानने वाले विद्वानों में C V Vaidya, Gaurishankar Ojha, Dasharath Sharma, K M Munshi, D C Ganguly, B N Puri, K S Iyengar, V N Pathak प्रमुख हैं। राजपूतों को भारतीय मानने वाले विद्वानों में भी दो मत प्रचलित हैं। अब यहाँ थोड़ा ध्यान से सुनिएगा कि भारतीय के ही, भारतीयों के ही संतान है राजपूत, यानी कि जितने भी लगभग लगभग भारतीय राइटर हैं उन्होंने ये कहा है कि राजपूत भारतीय थे। तो इनमें भी दो विचार प्रचलित हैं। प्रथम, राजपूत ब्राह्मणों के संतान थे। इतिहासकारों का एक भाग कहता है कि राजपूत ब्राह्मणों के संतान थे। द्वितीय, राजपूत क्षत्रिय थे। प्रथम का मत, प्रथम मत का समर्थन डॉक्टर दशरथ शर्मा करते हैं। डॉक्टर दशरथ शर्मा है, जो हैं इतिहासकार, उन्होंने कहा है कि राजपूत ब्राह्मणों के संतान थे, जबकि अन्य विद्वान, जैसे अभी अभी मैंने नाम लिया है जिन इतिहासकारों का, उन्होंने कहा है कि राजपूत क्षत्रिय थे। राजपूतों को भी प्राचीन भारतीय क्षत्रियों से संबंधित मानने वाले विद्वान अपने मत के समर्थन में निम्न तर्क देते हैं। अब देखिए, अब जो कहते हैं कि इन राजपूतों का संबंध भारतीय क्षत्रियों से था, वो अपना, अपने कथन को सिद्ध करने के लिए किस प्रकार का तर्क देते हैं, आप ध्यान से देखिएगा। एंथ्रोपोलॉजी के आधार पर राजपूतों को विदेशी प्रमाणित नहीं किया जा सकता।
दूसरा, प्रतिहार अपने अभिलेखों में स्वयं सूर्यवंशी क्षत्रिय मानते हैं। तीसरा, साहित्यिक स्रोतों हमीर महाकाव्य से भी चहमानों का सूर्यवंशी होना ज्ञात होता है। चौथा, राजपूतों में भारतीय भारत भूमि के लिए प्राणों की आहुति भी देने की भावना से उनका भारतीय होना प्रमाणित होता है। ये कुछ तर्क हैं जिन्होंने कहा है कि किस तरह यदि राजपूत भारतीय नहीं होते तो अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए अपने प्राण की आहुति नहीं दे सकते थे। इन सब तर्कों के आधार पर इतिहासकार ये मानते हैं कि राजपूतों की उत्पत्ति भारतीयों से ही हुई है और ये एक प्रकार से सर्वमान्य तथ्य भी है। इसे इतिहासकारों का एक बड़ा दल या एक बड़ी भीड़ जो है इस तथ्य को स्वीकार करती है। अब हम निष्कर्ष क्या निकाल सकते हैं, क्योंकि अगर क्वेश्चन जो आता है कि राजपूतों की उत्पत्ति कैसे हुई थी, तो आप ये नहीं कि उसको मिला के नहीं लिख सकते कि राजपूतों की उत्पत्ति विदेशियों से हुई थी या राजपूत वीर जातियों से हुई थी या वीर जातियों से हुई थी या राजपूतों की उत्पत्ति अग्निकुंड से हुई थी या भारतीय उत्पत्ति थी। आप इसको अलग-अलग करके ये विचारधाराएं कौन से इतिहासकार किसका समर्थन करते हैं, फिर उस समर्थन को स्वीकार नहीं, कौन सा तर्क देते हैं, फिर उस तर्क को स्वीकार नहीं किया गया है, क्यों नहीं किया गया है, उस तर्क को भी आप बताइए। फिर वैसे करते हुए क्वेश्चन को हम लोग पूरा करेंगे। अब निष्कर्ष, निष्कर्ष आप खुद भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ बता देती हूँ थोड़ा सा कि अनेक इतिहासकार राजपूतों की उत्पत्ति वैदिक कालीन क्षत्रियों से स्वीकार नहीं करते हैं, किंतु राजपूतों को भारतीय मानना ही सर्वाधिक तर्कसंगत है। राजपूतों का भारतीय राजनीतिक पटल पर उदय विदेशी आक्रमणों के विरोध करने की प्रक्रिया के दौरान हुआ था। यानी कि राजपूत तो भारत में थे पहले से, लेकिन वो ज्यादा चिन्हित किए गए, उनके कार्यों को ज्यादा देखा गया। कब? जब विदेशियों और आक्रमणकारियों ने भारत पर आक्रमण किया तो वो अपने देश की रक्षा के लिए वे लोग आगे आए, तो उस समय उन्हें ज्यादा नोट किया गया। उन्होंने स्वेच्छापूर्वक राष्ट्र एवं उनके लोगों तथा संस्कृति की रक्षा के लिए क्षत्रियों के कर्तव्य का भार अपने कंधों पर ले लिया। अतः इन सारे तथ्यों के अध्ययन के आधार पर हम कह सकते हैं कि राजपूत विशुद्ध भारतीय थे, इसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है, तो आप क्वेश्चन को देखिए, समझिए, नोट्स तैयार कर लीजिए। अगर जो बच्चे नेट की तैयारी कर रहे हैं, यूजीसी नेट की, इसी से करके अब इस क्वेश्चन को पढ़ लेंगे, याद कर लेंगे और इससे बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकते हैं कि राजपूतों की उत्पत्ति के संबंध में कितने विचार दिए गए हैं, कौन कौन से राइटर ने कौन कौन से विचार हैं, किस राइटर किस विचारधारा के समर्थक हैं, और फिर ये राजपूत काल कब से कब तक होता है, ये राजपूत काल को अन्य किन नामों से भी जाना जाता है, ये सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस खुद ब खुद बच जाएंगे। तो फिर आप बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने सुझाव कमेंट माध्यम से हमें देते रहिए और आपको नए नए वीडियो मिलते रहें, इसलिए मैं चैनल।